संयुक्त अरब अमिरात यानी UAE ने देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को द्वेपक्षिय संबंधों को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाने के लिए प्रतेश्ठी जायद मेडल से सम्मानित करने का आयलान किया है UAE के राष्ट्रपती शेंख खलीफा विंजय दल नाहियान ने खोद राजाओं राष्ट्रपतियों और राष्ट्रा ध्यक्षियों को दिये जाने वाले सर्वुच सम्मान से प्रधान मंत्री मोधी को सम्मानित के जाने की घोशणा की इस आलान के बाद प्रधान मिंत्री नरेंद्र मोधी ने UAE के राष्ट्रपधी को धन्यबाद दिया है PM ने ट्विट करते हुए लिखा कि मैं इस पुरस्कार को पूरी विनम्रता के साथ स्विकार करता हूँ आपके दूरदर्शी नेत्रतु में हमारे रणनीतिक संबंध नई उचाईयों पर पहुँच चुके हैं ये दोस्ती हमारे लोगों की श्यान्ती और सम्रिधी में योगदान दे रही है इधर विदेश मंतरी शुष्ma स्वराज ने भी पीएम को मिले इस पुरस्कार पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है विदेश मंत्री सुश्मा स्वराज ने ट्विट किया मुहम्मद बिंजायद द्वारा भारत के महान सपूत प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को जायद मेडल दिये जानी की घोशना का स्वागत करते हुए मैं बेहत खुश हूँ उन्होंने कहा कि UAE के साथ रणनीतिक साज्वेदारी के नय युग और अस्लामिक दुनिया के साथ सबसे अच्छे संबंदू की शुरुआत करने में उनके प्रभावी भूमिका को मानेता देने के लिए मोदी को ये प्रत्यस्ठित पुरस्कार दिया गया है SPN 9 News के लिए शशी प्रयास सेंग की रिपोर्ट